दोस्तों स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास oppo reno 8 है या फिर oppo reno 8 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है, आप हॉटस्पॉट ब्लैक लिस्ट की सेटिंग कैसे कर सकते हैं, यानी कि ब्लॉक और अनब्लॉक कैसे कर सकते हैं हॉटस्पॉट एस एस I डीज़ को। एस एस I डीज़ मतलब यूजर्स को जो आपके हॉटस्पॉट को यूज करेंगे। तो अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं कि ऐसे स्क्रॉल कर लिया, अब यहाँ पे हॉटस्पॉट का आपको लोगो मिल जाएगा, चाहो तो आप यहाँ पे टाइप करके जा सकते हो, लेकिन हम एवरग्रीन सेटिंग को फॉलो करेंगे। तो सेटिंग आइकन पे टाइप कर लिया। अब यहाँ पे कनेक्शन एंड शेयरिंग पे जाना है, पर्सनल हॉटस्पॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कनेक्शन मैनेजमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। इसमें आपको ब्लैक लिस्ट का ऑप्शन मिलता है। अब देखो ब्लैक लिस्ट में अगर कोई पड़ा हुआ है तो उसको आप यहाँ से हटा सकते हो। अब चलो एक कनेक्शन को मैं ऐड करता हूँ और आपको इससे समझने में मदद मिलेगी। अब यहाँ पे देख सकते हो कि, अ, अगर कोई डिवाइस या जितने भी डिवाइस आपने अभी तक कनेक्ट कर रखे होंगे, कनेक्शन मैनेजमेंट पे जाते ही वो सारे कनेक्टेड डिवाइस ऐसे शो हो जाएंगे। अब कोई बंदा है ज़्यादा नेट कंज्यूम कर रहा है और ख़ास करके आपका दोस्त जिसने अभी अभी नया आईफोन परचेज किया है, तो उस पर आप होल्ड करके रखो और उसको डिस्कनेक्ट करके ब्लॉक कर दो, दो दो मिनट के लिए बीच बीच में कर देना, मजाक था। अब यहाँ पे जैसे कि आपने ब्लॉक कर दिया है, अब जैसे जितने भी ब्लॉक हॉटस्पॉट वाले बंदे होंगे वो सारे आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। अब जिसको अनब्लॉक करना है, ठीक है, आप चाहो तो थ्री डॉट पे जाओ, एडिट पे जाओ और ऐसे करके सबको सेलेक्ट कर लो एक साथ और रिमूव कर सकते हो। या फिर एक बंदा जिसके मोबाइल में नेट नहीं चल रहा है हॉटस्पॉट कनेक्ट करने के बाद भी, तो आप चेक करो कि कहीं वो आपके इस लिस्ट में तो नहीं पड़ा हुआ है। तो आपको क्या करना है, उसको ब्लैक लिस्ट में से ऐसे टैप करके, मतलब टैप एंड होल्ड करके भी आप यहाँ से रिमूव कर सकते हो। तो इस तरह से आप उसको रिमूव कर दो। तो इस तरह से आप ब्लॉक कर सकते हो और अनब्लॉक कर सकते हो। कुछ समझ में नहीं आएगा ना तो वीडियो को रिवाइंड कर लीजिएगा। और बाकी और भी ज़्यादा हॉटस्पॉट की यूजफुल सेटिंग्स को देखने के लिए आप आई बटन में जो प्लेलिस्ट है उस पर विजिट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।